नमस्कार दोस्तों, अपन पटवारी की जो विज्ञान में सीरीज चालू कर रहे थे उसमें बायोलॉजी के कुछ अपन ने lecture ले लिए, जिसमें मानव रोग से संबंधित जीवाणु, प्रोटोजोआ, कवक तथा हेलमेंथिस जनित रोग जो अपन ने पढ़ ली हैं, वायरस जनित रोग रह गए हैं। इससे पहले अपन शुरू करते हैं फिजिक्स वाला पोर्शन, भौतिक विज्ञान, जिसमें आज अपन लेंगे प्रकाश। और प्रकाश के बारे में अपन प्रकाश की कौन सी कौन सी गतिविधियां होती हैं, प्रकाश विद्युत प्रभाव क्या होता है, प्रकाश की प्रकृति कैसी होती है, प्रकाश जो तरंगे हैं वो किस प्रकार की तरंगे हैं, इनके बारे में अध्ययन करेंगे तथा प्रकाश से उत्पन्न होने वाले प्रभाव के बारे में अपन देखेंगे। तो वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक करें, वीडियो पसंद नहीं आए तो डिसलाइक करें, चैनल को subscribe करें तथा साइड में जो बेल आइकन है उसको दबाएं, जिससे आपको आगे के जो वीडियो मिलेंगे उसका नोटिफिकेशन भी मिल जाए। अब अपन शुरू करते हैं प्रकाश। प्रकाश जो है वो वैसे तो प्रकाश का स्रोत पृथ्वी पर सूर्य है। सूर्य से आने वाली जो किरणें हैं जिन्हें विद्युत चुंबकीय तरंगे कहा जाता है, वह प्रकाश के रूप में अपने पास पहुंचती हैं। सूर्य का जो प्रकाश है वो श्वेत प्रकाश कहलाता है, क्योंकि उसमें सभी प्रकार के रंग मिलकर जो प्रकाश बनता है वो सफेद प्रकाश होता है। तो सूर्य से आने वाली जो किरणें हैं वो विद्युत चुंबकीय तरंगे होती हैं, यानी प्रकाश जो होगा वो विद्युत चुंबकीय तरंगों के रूप में संचरित होता है, विद्युत चुंबकीय तरंगों के रूप में संचरित होता है। प्रकाश तरंगें जो है वो प्रकाश तरंगें अनुप्रस्थ तरंगें होती हैं। प्रकाश तरंगें कैसी तरंगें होती हैं? अनुप्रस्थ तरंगें। तरंगें दो प्रकार की, तीन प्रकार की होती हैं, अनुप्रस्थ तरंग, विद्युत चुंबकीय तरंग तथा अनुदैर्ध्य तरंग। अनुप्रस्थ तरंगें जो हैं, अनुप्रस्थ तरंगें इस प्रकार से श्रृंग व गर्त के रूप में चलती हैं। इस उठे हुए भाग को श्रृंग कहा जाता है तथा इस धसे हुए भाग को गर्त कहा जाता है। इस प्रकार से ये तरंगे जो हैं वो गमन करती हैं। प्रकाश तरंगे कैसी तरंगे हैं? विद्युत चुंबकीय तरंगे हैं। कैसी तरंगे हैं? विद्युत चुंबकीय तरंगे हैं। प्रकाश तरंगे हमेशा सीधी रेखा में चलती हैं।
सीधी रेखा में चलती है। किस प्रकार गमन करती है ये? सीधी रेखा में ये चलती है। प्रकाश की दोहरी प्रकृति होती है। प्रकाश की दोहरी प्रकृति होती है। दोहरी प्रकृति किस प्रकार? कि प्रकाश जो तरंगे हैं वो कण प्रकृति और तरंग प्रकृति दोनों प्रकार की प्रकृति प्रदर्शित करती हैं, यानी कि ये तरंग प्रभाव भी दर्शाता है और कण के रूप में भी ये अपना प्रभाव दर्शाता है। इस प्रकार से दोहरी प्रकृति होती है इसकी, तरंग प्रकृति, दूसरा है कण प्रकृति। तरंग प्रकृति में प्रकाश जो है वो उसके जैसे अपन उदाहरण देखें, क्योंकि अपने को तरंग प्रकृति पता कैसे चलेगी या फिर कण का कण प्रकृति है इसका अपन अंदाजा किस प्रकार से लगाएंगे, तो कुछ ऐसे एग्जाम्पल है प्रकृति में जिसके द्वारा अपन इनका निर्धारण कर सकते हैं कि प्रकाश तरंग के रूप में चलता है या फिर प्रकाश कण के कण के रूप में चलता है। तो वो उदाहरण कौन से कौन से हैं? जैसे तरंग प्रकृति का उदाहरण है प्रकाश का परावर्तन, अपवर्तन, पूर्ण आंतरिक परावर्तन या प्रकाश का सीधी रेखा में चलना, प्रकाश का विवर्तन, प्रकाश का विवर्तन। इसी प्रकार अपन कण कण प्रकृति की बात करें तो कण प्रकृति जो प्रकाश की होती है, जैसे प्रकाश विद्युत प्रभाव और दूसरा है कॉम्पटन प्रभाव। प्रकाश विद्युत प्रभाव और सेकंड है कॉम्पटन प्रभाव। ये दोनों उदाहरण किसके हैं? प्रकाश के कण प्रकृति के उदाहरण हैं। प्रकाश की तरंग प्रकृति के उदाहरण परावर्तन, अपवर्तन, पूर्ण आंतरिक परावर्तन, सीधी रेखा में चलना और विवर्तन। इसके अलावा व्यतिकरण भी इसी में आता है। एक उदाहरण उदाहरण इसका है व्यतिकरण, ध्रुवण। ये सारे उदाहरण किसके हैं? प्रकाश के तरंग प्रकृति के हैं। जबकि कण प्रकृति के प्रभाव कौन से है? प्रकाश विद्युत प्रभाव और कॉम्पटन प्रभाव। तो प्रकाश की प्रकृति कैसी होती है? दोहरी प्रकृति होती है, ठीक है। प्रकाश तरंगे विद्युत चुंबकीय तरंग होती हैं और विद्युत चुंबकीय तरंग जो होती हैं वो हमेशा निर्वात में भी गमन कर सकती हैं। ऐसी तरंगे जो निर्वात में गमन कर सकती हैं वो कौन सी होंगी? विद्युत चुंबकीय तरंगे। बाकी अनुप्रस्थ तरंगे और तीसरी होती है अनुदैर्ध्य तरंगे, उनके लिए किसी माध्यम की आवश्यकता होती है। तो आगे अपन देखते हैं इसमें विद्युत चुंबकीय तरंगे जो होती हैं उनकी प्रकृति के बारे में अपन देखते हैं।
विद्युत चुंबकीय तरंगे जो होती हैं ये तरंगे निर्वात में भी गमन कर सकती हैं, निर्वात में भी गमन कर सकती हैं। इनके लिए किसी माध्यम की आवश्यकता नहीं होती। निर्वात में क्या होता है, माध्यम नहीं होता है, इसलिए ये तरंगे जो है वो निर्वात में भी गमन कर सकती हैं। और सूर्य से आने आने वाली किरणें जो है वो निर्वात को पार करके फिर पृथ्वी के वायुमंडल में प्रवेश करती है। इनकी परास इनकी परास होती है दस की घात माइनस चार से दस की घात चार तक। दस की घात माइनस चार से, ये मीटर में है, दस की घात माइनस चार से दस की घात चार मीटर, ये इनकी परास होती है, यानी इतने इतने क्षेत्र में ये पाई जाती है, दस की घात माइनस चार से दस की घात चार तक। ये हो गया विद्युत चुंबकीय तरंगों के बारे में। अब प्रकाश जो है, प्रकाश तरंगों के खोजकर्ता रोमर वैज्ञानिक है। सर्वप्रथम रोमर ने रोमर वैज्ञानिक ने प्रकाश के वेग को ज्ञात किया। किसको ज्ञात किया? प्रकाश के वेग को रोमर ने ज्ञात किया। तथा प्रकाश का वेग कितना होगा? प्रकाश का वेग दस की घात तीन गुणा दस की घात आठ मीटर प्रति सेकंड इसका वेग होता है। तीन गुणा दस की घात आठ मीटर प्रति सेकंड इसका वेग होता है। प्रकाश का सर्वाधिक वेग निर्वात में होगा, जहां पर प्रकाश के रास्ते में कोई भी अवरोध नहीं आए वहां पर सर्व, सर्वाधिक इसका वेग होता है। तो निर्वात में इसका वेग कितना होगा? तीन गुना दस की घात आठ मीटर प्रति सेकंड। अब जैसे जैसे माध्यम की सघनता बढ़ती जाएगी उसी प्रकार प्रकाश का जो वेग है वो कम होता जाएगा। तो हवा जो है, हवा उसकी बजाय द्रव जो है वो ज्यादा संघनित है, और द्रव से ठोस ज्यादा संघनित है, और ठोस में अपन जैसे कांच ले लेते हैं, ठीक है, वैसे लकड़ी में से तो प्रकाश जो पार नहीं कर पाएगा, कांच जो है उसको पार कर जाता है, लेकिन कांच क्या है, एक ठोस में आता है। तो इसका वेग जो है वो क्या होता जाएगा, बढ़ता जाएगा, ठीक, घटता जाएगा इस साइड में, ठीक है। तो सर्वाधिक वेग किसमें होगा? प्रकाश में, फिर द्रव में और फिर ठोस में। इस प्रकार से प्रकाश का घटता वेग सबसे कम किसमें होगा? ठोस में। इस प्रकार से इसमें प्रकाश का वेग होता है। और यहां अपन लिख सकते हैं कि निर्वात में इसका वेग सर्वाधिक होगा, निर्वात में वेग सर्वाधिक होता है। सूर्य के प्रकाश को पृथ्वी तक पहुंचने के लिए आठ मिनट और उन्नीस सेकंड का समय लगता है। प्रकाश को सूर्य से पृथ्वी तक पहुंचने में आठ मिनट उन्नीस सेकंड का समय लगता है। आठ मिनट उन्नीस सेकंड का समय लगता है। आठ मिनट उन्नीस सेकंड का समय लगता है। तो अपन ने देख लिया विद्युत चुंबकीय तरंगों के रूप में प्रकाश संचरित होता है। परास इसकी क्या होती है? दस की घात माइनस चार से दस की घात चार मीटर तक होती है। प्रकाश का वेग सबसे पहले रोमर वैज्ञानिक ने बताया और प्रकाश का वेग कितना है? दस तीन गुना दस की घात है आठ। सर्वाधिक वेग निर्वात में होगा और ये इस प्रकार से इनका वेग का घटता हुआ क्रम है। जिस प्रकार से माध्यम बढ़ता जाएगा, माध्यम की सघनता बढ़ती जाएगी, उसी प्रकार वेग जो है वो कम होता जाएगा। अब अपन देखते हैं कि प्रकाश से संबंधित कुछ अन्य वैज्ञानिक हैं जिन्होंने अपने सिद्धांत दिए हैं, उनके बारे में देखते हैं कौन से वैज्ञानिक ने क्या सिद्धांत दिया है। तो सबसे पहले अपन देखते हैं कि न्यूटन जो वैज्ञानिक है न्यूटन, उसने ये बताया कि प्रकाश जो है वो श्वेत प्रकाश से मिलकर बना होता है। न्यूटन, प्रकाश सभी रंगों से मिलकर बना होता है तथा इसका रंग सफेद होता है और सफेद होने के कारण इसे क्या कहा जाता है? श्वेत प्रकाश। क्या कहा जाता है इसे? श्वेत प्रकाश। प्रकाश का तरंग सिद्धांत, प्रकाश का तरंग सिद्धांत बताया हाइजेनबर्ग ने। किसने बताया? हाइजेनबर्ग। प्रकाश का तरंग सिद्धांत हाइजेनबर्ग। प्रकाश का फोटोन सिद्धांत, प्रकाश का फोटोन सिद्धांत आइंस्टीन ने बताया। किसने बताया? आइंस्टीन ने। आइंस्टीन ने यह बताया प्रकाश जो है फोटोन के रूप में संचरित होता है। विद्युत चुंबकीय तरंग प्रकृति सिद्धांत, विद्युत चुंबकीय तरंग प्रकृति सिद्धांत, विद्युत चुंबकीय तरंग प्रकृति सिद्धांत यह बताया मैक्सवेल ने। विद्युत चुंबकीय तरंग प्रकृति सिद्धांत। फिर है प्रकाश का व्यतिकरण, थॉमस यंग। प्रकाश का व्यतिकरण किसने बताया? थॉमस यंग ने बताया। तो देखिए ये प्रकाश के सिद्धांत हो गए। प्रकाश का तरंग सिद्धांत किसने? हाइजेनबर्ग ने। प्रकाश का फोटोन सिद्धांत आइंस्टीन ने। फोटोन आइंस्टीन ने यह बताया कि प्रकाश जो है वो फोटोन के रूप में संचरित होता है, यानी कण जो है इनके इसके कण वो एक ऊर्जा लिए होंगे, उसे अपन क्या कहा जाता है? फोटोन। उसी को फोटोन कहा जाता है। फोटोन जो होते हैं वो इस प्रकार से बंडल के रूप में होते हैं। किस प्रकार से? इस प्रकार से बंडल के रूप में होंगे और इनमें कण पाए जाते हैं जिनकी एक निश्चित ऊर्जा होती है। इसी को प्रकाश का फोटोन सिद्धांत किसने दिया? आइंस्टीन ने। और इसी प्रभाव के आधार पर उसने प्रकाश विद्युत प्रभाव को दर्शाया। प्रकाश विद्युत प्रभाव में क्या होता है कि सूर्य की किरणें जब किसी प्लेटफॉर्म पर गिरती हैं, जैसे ये जो आपके होती हैं आजकल जो प्लेटें लगती हैं जिससे प्रकाश से विद्युत बनती है, तो हाँ, तो उसमें इस ये जो प्लेट होती है इस पे आगे क्या गिरता है?
सौर पैनल।
प्रकाश गिरता है सूर्य का। और इस पे जब सूर्य का प्रकाश गिरता है तो ये जो इलेक्ट्रॉन है ये इस प्रकार से ऊर्जा ऊर्जा प्राप्त करते हैं और ये सक्रिय अवस्था में आ जाते हैं, एक्साइटेड स्टेट में आ जाते हैं और इससे फिर विद्युत बनती है। इसी को क्या कहा जाता है? प्रकाश का फोटोन सिद्धांत। किसने दिया? आइंस्टीन ने। विद्युत चुंबकीय तरंग प्रकृति सिद्धांत किसने बताया? मैक्सवेल ने। तथा प्रकाश का व्यतिकरण थॉमस यंग ने बताया। अब अपन देखते हैं कि प्रकाश जो है वो सरल रेखा में जब गमन करेगा, प्रकाश जब सरल रेखा में गमन करता है तो कौन से कौन से उदाहरण प्रकृति में अपने को प्रदर्शित होते हैं उसके बारे में अपन देखते हैं, जिससे यह पता चलता है कि प्रकाश हमें प्रकाश जो है वो हमेशा सीधी रेखा में चलता है। जब तक उसके उसको कोई अवरोध नहीं मिले तब तक प्रकाश हमेशा सीधी रेखा में चलता है और अवरोध से टकराने के पश्चात इसकी दिशा बदल जाती है। तो पहला अपन देखते हैं सूर्य के प्रकाश के सीधे सीधा चलने के कारण उत्पन्न होने वाली घटनाएं। प्रकाश के सरल रेखीय गमन के कारण उत्पन्न घटनाएं। प्रकाश जब सीधी रेखा में चलता है, जब सीधी रेखा में चलेगा तो किसी भी अवरोध से टकराएगा, तो उस अवरोध से जब टकराएगा तो प्रकाश आगे गमन नहीं करेगा, तो छाया का निर्माण होगा। ठीक है, तो जितनी भी छाया बनती है, छाया का निर्माण किसके कारण होता है? प्रकाश की सीधी रेखा में चलने के कारण। दूसरा है चंद्र ग्रहण, तीसरा है सूर्य ग्रहण। चंद्र ग्रहण और सूर्य ग्रहण जो है वो भी प्रकाश की सीधी रेखा में चलने के कारण होते हैं। इसी प्रकार सूची छिद्र कैमरे में उल्टा प्रतिबिंब बनना, सूची छिद्र कैमरे में उल्टा प्रतिबिंब बनना बनना भी किसका एग्जाम्पल है? पर, प्रकाश का सरल रेखीय गमन का उदाहरण। अब इनको अपन देखते हैं। जैसे छाया का निर्माण, छाया का निर्माण कैसे होगा? मान लो कोई ये कोई अवरोध है जो प्रकाश अपारदर्शी है, यानी उसमें से प्रकाश गमन नहीं कर सकता। ठीक है, तो ये प्रकाश जब इससे टकराएगा तो टकराने पर ये प्रकाश इससे आगे नहीं जाएगा, इससे आगे नहीं जाएगा तो इसकी जो छाया बनेगी यहां पे बनेगी। ठीक है, किसका निर्माण होगा? छाया का निर्माण। ठीक है, अब अपन बात करते हैं चंद्र ग्रहण की। चंद्र ग्रहण क्यों होता है और किस प्रकार होता है? ये है सूर्य, सन, ठीक है, ये क्या है? सूर्य, और इसके बीच में यहां पे अपन मान लेते हैं अर्थ, और इधर है मून। ठीक है, सूर्य का प्रकाश जब पृथ्वी, जब ये पृथ्वी जो है वो सूर्य और चंद्रमा के बीच में आ जाती है तो इसका जब प्रकाश पड़ेगा, ये प्रकाश इस पृथ्वी पर पड़ेगा, इस मंगल ग्रह पर, मंगल उपग्रह पर नहीं पड़ेगा। ठीक है, यानी इस पे आगे नहीं आएगा ये चंद्रमा। ठीक है, इस चंद्रमा पर ये नहीं पड़ता है। ठीक है, ये मून है चंद्रमा। ठीक है, इस पर ये नहीं पड़ेगा, इस पर नहीं पड़ेगा तो ये भाग अपने को कैसे दिखाई देगा? काला दिखाई देगा। ठीक है, ये सूर्य, पृथ्वी और ये चंद्रमा। ठीक है, तो ये क्या है आपका चंद्र ग्रहण। सूर्य ग्रहण की अगर बात करें तो सूर्य ग्रहण, सूर्य की स्थिति ये, और बीच में आ जाता है मून, और ये है अर्थ। ठीक है, तो सूर्य का प्रकाश जब इस मून पे पड़ेगा तो अपने को सूर्य का ये भाग दिखाई नहीं देगा। कौन सा भाग? ये भाग। क्यों? क्योंकि इस प्रकाश को बीच में किसने रोक लिया? इस चंद्रमा ने रोक लिया। ठीक है, तो ये क्या है? सूर्य ग्रहण। ठीक। तीसरा है सूची सूची छिद्र कैमरे में प्रतिबिंब का उल्टा बनना। ये कोई कैमरा है, इस कैमरे में ये कोई छिद्र छोड़ दिया बीच में, ठीक है, और यहां पे है प्रकाश का स्रोत, यहां पे क्या है? प्रकाश स्रोत। जब इससे प्रकाश आएगा तो ये प्रकाश इस प्रकार से सीधी रेखा में चलता है हमेशा, और इस यहां पे भी एक प्रकाश स्रोत है, इससे किरण निकलेगी तो वो इस प्रकार जाएगी। ठीक है, तो इस प्रकार यहां पे जो प्रतिबिंब बनता है वो क्या बनेगा? प्रतिबिंब जो बनेगा वो उल्टा होगा। कैसा होगा? उल्टा होगा। ठीक, प्रकाश ये सीधी रेखा में चलेगा तो ये प्रकाश इस तरफ जाएगा और ये वाला प्रकाश एकदम सीधी रेखा में इस तरफ जाएगा। तो जो यहाँ पे जो कोई बिंब रखा हुआ है, यहाँ पे कोई वस्तु है, तो वो ये जो प्रतिबिंब बनेगा इसका कैसा बनेगा? उल्टा बनेगा। ठीक, तो ये सारे उदाहरण किसके हो गए? प्रकाश के सरल रेखीय गमन के उदाहरण हो गए। ठीक है, अब अपन देखते हैं प्रकाश का परावर्तन। प्रकाश का परावर्तन जो है वो किस कारण होता है? तो प्रकाश के परावर्तन भी प्रकाश के सरल रेखीय गमन के कारण होता है। प्रकाश का परावर्तन परावर्तन। अब अपन बात करते हैं प्रकाश के परावर्तन की। तो प्रकाश का परावर्तन जो है उसके लिए दो चीजें आवश्यक है। पहली बात तो ठोस सतह और दूसरा है माध्यम। ये दो चीजें होनी चाहिए तभी प्रकाश परावर्तित परावर्तित होगा। परावर्तित कैसे होगा? देखो, ये कोई सतह है, इस सतह पर जब प्रकाश टकराएगा, ये प्रकाश इस प्रकार से इस पे टकराता है और टकराने के पश्चात जिस कोण से ये आता है उसी कोण से वापिस उसी माध्यम में लौट जाएगा। ये इस प्रकार से आगे लौट जाता है इससे, इस सतह से टकराने के पश्चात। ठीक है, सीधी रेखा में आया, अवरोध आया, अवरोध से टकरा के चला गया। ठीक है, इसके बीच में एक अपन काल्पनिक रेखा मान लेते हैं जिसे अपन बोलते हैं अभिलंब। इसको अपन क्या बोलेंगे? अभिलंब। ये काल्पनिक रेखा अपन ने मानी है। ये जो रेखा है इसे अपन बोलते हैं आपतित प्रकाश, और इस रेखा को परावर्तित प्रकाश, आपतित प्रकाश व परावर्तित प्रकाश। इस अभिलंब से ये आपतित प्रकाश जो कोण बनाता है उसे एंगल आई, एंगल आई, और इस कोण को एंगल are, कोण आई और कोण आर. आई क्यों लिया कि इसको इंसिडेंट लाइट बोलते हैं, इंसिडेंट लाइट, और इसको बोलते हैं reflected light, incident light and reflected light. तो ये जो एंगल कोण आई है, ये कोण आर हमेशा बराबर होता है। क्या होगा? हमेशा बराबर होगा। Angle I equal to angle R. और माध्यम कैसा होगा? जैसे ये अगर हवा का माध्यम है तो वापिस इसी माध्यम में लौटेगी, तो ये भी हवा का माध्यम है, तो माध्यम हमेशा क्या होगा इसमें? एक जैसा होगा। ठीक है, तो इसमें अपन देख सकते हैं कि प्रकाश का परावर्तन के लिए एक सतह चाहिए, ठोस सतह, और दूसरा कोई माध्यम चाहिए, और माध्यम एक एक ही होना चाहिए, माध्यम अलग अलग इसमें नहीं होने चाहिए। तो प्रकाश के परावर्तन के नियम है, जैसे पहला नियम, इसके दो नियम हैं, आपतित प्रकाश, परावर्तित प्रकाश व अभिलंब एक ही तल में होते हैं, एक ही तल में होते हैं। दूसरा, आपतन कोण परावर्तन कोण के बराबर होता है, आपतन कोण परावर्तन कोण के बराबर होता है। Angle I equal to angle R, angle I equal to angle R. ये है प्रकाश का परावर्तन। तो प्रकाश के परावर्तन के लिए एक सतह चाहिए और दूसरा माध्यम चाहिए। दो नियम हो गए, आपतित प्रकाश, परावर्तित, आपतित प्रकाश, परावर्तित प्रकाश तथा अभिलंब हमेशा एक ही तल में होते हैं, ये एक ही तल है इसका। आपतन कोण परावर्तन कोण के बराबर होता है। अब अभी जो एल डी सी का एग्जाम हुआ था, उस एल डी सी के एग्जाम में जो आरपीएससी ने लिया था, उस एल डी सी के एग्जाम में नहीं, आर एस एस बी ने लिया था, अधीनस्थ बोर्ड ने, उसमें क्वेश्चन आया था कि परावर्तन की घटना के लिए सतह चाहिए, उत्तल सतह, अवतल सतह सभी माध्यम या सभी प्रकार की सतह। तो इसमें आंसर क्या आएगा? इसमें सभी प्रकार की सतह से परावर्तन की घटना होती है। परावर्तन की घटना अवतल सतह हो, चाहे उत्तल सतह हो, चाहे धसी हुई सतह हो, परावर्तन की घटना सभी प्रकार की सतहों से होती है। अब परावर्तन की घटना पर आधारित कुछ प्रकृति में होने वाली घटनाएं हैं, उनको अपन देखते हैं कि कौन से कौन से इसके उदाहरण हैं, परावर्तन के उदाहरण कौन से कौन से, जिससे ये पता चलता है कि परावर्तन प्रकाश जो है वो परावर्तित होता है। तो सबसे पहले पहला उदाहरण इस, तो इसका यही है कि प्रकृति में जितनी भी चीजें दिखती हैं अपने को, वो सारी किसके कारण दिखती हैं? प्रकाश के परावर्तन के कारण। इसके उदाहरण, सभी वस्तुएं प्रकाश के परावर्तन के कारण दिखाई देती हैं, प्रकाश के परावर्तन के कारण दिखाई देती हैं। दूसरा है वस्तुओं का रंग किसके कारण दिखाई देता है? प्रकाश के परावर्तन के कारण। किस प्रकार? देखिए वस्तु का रंग किस प्रकार दिखता है। अगर कोई वस्तु काली वस्तु है जिसका रंग काला है, तो वो क्या करेगी, सूर्य का जितना भी आने वाला प्रकाश है उसी सब, सभी प्रकार के प्रकाश को अवशोषित कर लेती है और परावर्तित किसी प्रकार के प्रकाश, प्र, प्रकाश को नहीं होने देगी। तो वस्तु का रंग कैसा दिखाई देगा? काला दिखाई देगा, क्योंकि अपने पास कोई प्रकाश आएगा ही नहीं तो रंग कैसा दिखाई देगा? प्रकाश इसी काला दिखाई देगा। इसी प्रकार जब अंतरिक्ष यात्री अंतरिक्ष में जाते हैं तो निर्वात में उनको अंतरिक्ष जो वो काला दिखाई देता है। उसका कारण ये है कि जो प्रकाश निर्वात में गमन कर रहा है उसको कोई अवरोध नहीं है रास्ते में, इसलिए वो प्रकाश सीधा निकल जाता है और वहां पे प्रकाश परावर्तित नहीं होता, इसलिए सारी वस्तुएं क्या दिखाई देंगी? काली दिखाई देती। निर्वात में अंतरिक्ष काला दिखाई देता है, ठीक है। काले रंग की वस्तु श्वेत प्रकाश को अवशोषित करती है, अवशोषित करती है तो किसी प्रकार के प्रकाश को बाहर नहीं जाने देगी, इसलिए रंग कैसा दिखाई देगा उसका? काला। इसी प्रकार सफेद सफेद रंग की वस्तु सफेद रंग की जो वस्तु होगी वो सभी प्रकार के प्रकाश को क्या कर देती है, परावर्तित कर देती है। अपने पास किसी भी प्रकार के प्रकाश को नहीं रखती, इसलिए उसका रंग कैसा दिखाई देगा, सफेद दिखाई देगा। श्वेत प्रकाश को परावर्तित करती है, इसलिए गर्मियों में हमेशा सफेद कपड़े पहनने चाहिए, क्योंकि प्रकाश अवशोषित अवशोषित नहीं करेगा सफेद कपड़ा और सारा प्रकार का प्रकाश जो है वो उससे परावर्तित होकर वातावरण में चला जाएगा। और सर्दियों में काले रंग के कपड़े पहनने चाहिए, क्यों? क्योंकि प्रकाश अवशोषित करेगी काली वस्तु, और काली वस्तु जब अवशोषित करेगी तो वो सतह जो है वो गर्म हो जाएगी, इसलिए गर्मियों में काले कपड़े नहीं पहनने चाहिए। गर्मियों में कैसे कपड़े पहनने चाहिए, सफेद कपड़े पहनने चाहिए, ठीक है। और जो वस्तु जिस रंग की दिखाई देती है उस प्रकार के रंग को ही वो परावर्तित करती है, अन्य प्रकार के रंग को वो अपने पास ही रख लेती है, इसलिए उसका रंग अपने को कैसा दिखाई देगा, जिस प्रकार के रंग को वो परावर्तित करती है। तो इसमें तीसरा पॉइंट लिखो, जो वस्तु जिस रंग की होती है उसी प्रकार के रंग को परावर्तित करती है, उसी प्रकार के रंग को वो क्या करेगी, परावर्तित करती है, ठीक है। तीसरा इसका उदाहरण है टेलीस्कोप व पेरिस्कोप। टेलीस्कोप व पेरिस्कोप में जो घटनाएं होती हैं वो प्रकाश के परावर्तन के कारण होती है। सॉरी, टेलीस्कोप नहीं, कैलिडियोस्कोप, कैलिडियोस्कोप व पेरिस्कोप, कैलिडियोस्कोप व पेरिस्कोप परावर्तन पर आधारित है, परावर्तन पर आधारित है। देखो कैलिडियोस्कोप क्या चीज है और पेरिस्कोप क्या चीज है, इसको देखते हैं। कैलिडियोस्कोप में इस प्रकार से एक संरचना होती है जिसमें तीन दर्पण तीन दर्पण इस साइड में साठ डिग्री पे एंगल पे लगे होते हैं। इस पे इस प्रकार से तीन दर्पण लगे होते हैं जिनमें कोण क्या होगा, साठ डिग्री साठ डिग्री साठ डिग्री, इस प्रकार का कोण होता है। इस साइड में भी यही होता है। तो इसके बीच में यहाँ पे कुछ वस्तुएं रखी जाती हैं और जब इसको घुमाया जाता है तो वो जो वस्तुएं हैं वो अपने को चमकती हुई दिखाई देती हैं, ठीक।
तो ये तो है कैलिडोस्कोप। पेरिस्कोप में, पेरिस्कोप का काम किसमें आता है? ये तो बच्चों का खिलौना होता है कैलिडोस्कोप, ठीक। पेरिस्कोप जो होता है वो जो वैज्ञानिक होते हैं, सॉरी जो सैनिक होते हैं वो बंकर में अंदर छुपे हुए रहते हैं तथा बाहर सीमा पे या फिर सामने दुश्मन क्या एक्टिविटी कर रहा है उसका निर्धारण पेरिस्कोप द्वारा किया जाता है। इसमें दो दर्पण काम आते हैं जो पैंतालीस डिग्री के एंगल पे लगे होते हैं। ये इस प्रकार से कोई बंकर है और यहाँ पे एक दर्पण लगा हुआ है और ऊपर एक दर्पण लगा हुआ होगा। इन दोनों के बीच में एंगल क्या होता है, पैंतालीस डिग्री का कोण होता है, जिससे जो अंदर बंकर के अंदर जो सैनिक है उसको बाहर क्या गतिविधि हो रही है उसका अंदाजा वो लगा लेता है। किसमें काम आएगा? सैनिकों द्वारा बंकर में इसका उपयोग किया जाता है।